जय श्री महाकाल, आप सबका बहुत स्वागत है। अगर आप विवाह करने जा रहे हैं या आपका अब तक विवाह नहीं हुआ है तो विवाह करने से पहले महिलाओं के पैर के विषय में ये तीन चीज़ें जानना आपके लिए बहुत आवश्यक है, अन्यथा आपकी शादी बर्बादी का सबसे बड़ा कारण बन जाएगी। जी हाँ, ऐसे ही ज़बरदस्त और ज्ञानवर्धक वीडियो को आपके लिए लेकर आया हूँ, तो आप वीडियो को सुनते सुनते सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि आपके लिए ऐसे ही उपयोगी वीडियो हमेशा लेकर आता रहता हूं। तो चलिए प्रारंभ करते हैं महिलाओं के पैर के विषय में। जी हाँ, अगर आप विवाह करने वाले हैं और अब तक आपका विवाह नहीं हुआ है और आप विवाह करने का सोच रहे हैं, तो जब भी लड़की देखने जाएं तो महिलाओं के या जिस लड़की को आप देखने जाएं उसके पैर को विशेष रूप से देखना चाहिए, क्योंकि उसकी संपूर्ण जीवन की स्थिति का परिचय देने वाले माने जाते हैं महिलाओं के पैर। जी हाँ, इसीलिए हमारे पूर्वज एक प्रथा को बड़े प्रचलन में लेकर आए। जब भी दुल्हन घर में आती थी तो उसे कुमकुम या हल्दी में पैर करके घर में चलवाया जाता था। उसके पीछे एकमात्र कारण था कि वह उस कन्या के, उस लड़की के, उस स्त्री के पैरों का परीक्षण कर सके कि आखिर उसके पैर कैसे हैं, वह अपने जीवन साथी के लिए कैसी रहेगी। इसी के साथ साथ उसके आने से घर में धन की और व्यापार की या कार्य की कितनी वृद्धि होगी, कितनी बरकत होगी और हम कितनी सुख समृद्धि प्राप्त कर सकते हैं। इसीलिए जब भी लड़की देखने जाएं तो पैर की तरफ विशेष रूप से हमें ध्यान देना चाहिए, पैर को जरूर देखना चाहिए। तो ऐसे ही तीन जबरदस्त बातें आपको बताने वाला हूं, यदि आप इनको सुन लेंगे और इस नियम का पालन करेंगे तो आप कभी भी जीवन में गलत जीवन साथी का चयन नहीं कर सकते हैं। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहली बात, जब भी आप लड़की देखने जाएं तो आपको इस बात को विशेष रूप से ध्यान देना है कि उस लड़की के पैर में नीचे तलवे में गैप तो नहीं है, अर्थात एक तरफ से दूसरे तरफ दिखाई तो नहीं देता है। अगर स्त्री के पैर के तलवे में गैप गैप होगा, एक साइड से दूसरी तरफ अगर दिखाई दे रहा है, तो समझ लीजिए कि ऐसी जो महिलाएं होती हैं वह घर की धन संपत्ति को बर्बाद करने वाली होती हैं। उस घर में लक्ष्मी कभी स्थिर रूप से निवास नहीं करती है और घर परिवार लगातार कर्ज में डूबा रहता है, जिसके कारण केवल और केवल बर्बादी ही घर में आती है। ऐसी महिलाएं सामुद्रिक शास्त्र के हिसाब से बिल्कुल शुभ नहीं मानी जाती हैं। ऐसी महिलाओं से विवाह करना सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार वर्जित बताया जाता है। तो सबसे पहले महिलाओं के पैर के तलवे में गैप को आपको देखना चाहिए कि कहीं पैर के तलवे में गैप तो नहीं है। और दूसरा जो प्रकार है, जो भी महिलाएँ अपने जिनके चलते समय पैर की आवाज़ आती हो, अर्थात पैर को रगड़कर चलती हो या जिनके चलने से उनके जूते या चप्पल से काफ़ी आवाज़ आती हो, तो ऐसी महिलाएँ भी सामुद्रिक शास्त्र के हिसाब से शुभ नहीं मानी जाती हैं। जी हाँ, महिलाओं के चलने से उनकी समृद्धि का पता लगता है और उनके और चलने के तरीके से परिवार की मान सम्मान के विषय में जाना जा सकता है। जी हाँ, जो महिलाएँ चलते समय पैर को रगड़ कर चलती हैं या एड़ी के बल पर चलती हैं या पंजे के बल पर चलती हैं और पैर चलने से जिनके पैर आवाज़ करते हैं, ऐसी महिलाएँ परिवार के मान सम्मान को धूमिल कर देती हैं। जी हाँ, मान सम्मान को बर्बाद कर देती हैं। वह कभी भी उस परिवार के सम्मान में वृद्धि नहीं कर पाती हैं। अपने चारित्र के रूप से या अपने व्यवहारिक रूप से उस परिवार में कलह और मान सम्मान को नष्ट करने का कार्य ऐसी महिलाएँ करती हैं। तो कभी भी ऐसी महिलाओं के साथ विवाह नहीं करना चाहिए जिनके चलते समय पैर आवाज करें या फिर धूल उड़े या फिर पैर से लगातार आवाज आती रहे। चलते समय पैर को रगड़कर चलने वाली ये महिलाएँ सामुद्रिक शास्त्र के हिसाब से विवाह करने योग्य नहीं मानी जाती हैं। अगला जो तीसरा सबसे महत्वपूर्ण नियम है वह महिलाओं के चरित्र को दर्शाता है, उनके चाल चलन को दर्शाता है। जी हाँ, काफ़ी महत्वपूर्ण और उपयोगी यह बिंदु माना जाता है मानव जीवन में, और पूर्वज इसका विशेष रूप से परीक्षण करते थे। जो भी महिला घर में है, अगर चलते समय उसके पैर की सबसे छोटी उंगली अर्थात कनिष्ठ का उंगली यदि चलते समय भूमि को स्पर्श ना करे तो ऐसी महिलाएँ जो है चारित्रिक रूप से काफ़ी खराब मानी जाती हैं। जी हाँ, जिन महिलाओं की सबसे छोटी पैर की उंगली चलते समय अगर भूमि पर स्पर्श नहीं करती है तो सामुद्रिक शास्त्र के हिसाब से ऐसी महिलाओं का चाल चलन ठीक नहीं होता है। वह कभी भी एक पुरुष से शारीरिक रूप से संतुष्ट नहीं हो सकती हैं और अपनी काम की अग्नि में इतना जलती रहती हैं कि कई पुरुषों के साथ शारीरिक संबंध स्थापित कर लेती हैं। तो यह योग महर्षि समुद्र के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा अशुभ माना गया है। यह मानव जीवन को कलंकित कर देने वाला है और साथ ही साथ वैवाहिक जीवन को नष्ट करने वाला भी माना गया है। तो इस प्रकार के स्थिति या योग या लक्षण आपको महिला के पैर में दिखते हैं तो आपको ऐसी महिलाओं से विवाह करने की सलाह नहीं दी जाती है, ऐसा सामुद्रिक शास्त्र में कहा गया है। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार यह लक्षण वाली महिलाएं कहीं ना कहीं अपने जीवन साथी के लिए, अपने ससुराल पक्ष के लिए हानिकारक ही मानी जाती हैं। तो इन महिलाओं से विवाह करने से आपको बचना चाहिए और शुभ लक्षण, शुभ योग वाली महिलाओं से विवाह करना चाहिए। यह परम आवश्यक माना जाता है। वीडियो अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब करके ही जाइए, क्योंकि मैं आपके जीवन में उपयोगी ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो हमेशा आप तक लेकर आता रहता हूं। जय महाकाल।